नमस्कार दोस्तों हम इस वीडियो में बात करते हैं हर एक मेडिसिन की बेसिक जनकारी तो इतना तो पता ही होना चाहिए तो चले स्टार्ट करते हैं बिना किस इंट्रों के आज किस वीडियो में बात करेंगे अलका सोल सिर्फ के बारे में तो अलका सोल औरल सलूसन एक दवा जो गाठिया और किड्नी स्टोन की इलाज के इस्तिमाल के लिए किया जाता है। यह शरीर में αυτा जबरीड पूर। का देट न रुकता है और गठिया के इनटैक को कम करता है। तो गट्रीड लिओर को कस्याज को लगते ह 때 देटाय। हम बात करते है इसकी। components के बार में इसमें डी सोडियम हाइड्रोजन साइट्रेट मिला रहता है और यह स्टेंड मेड प्राइवेट लिमिटेट कंपनी के द्वारा बनाया गया है अब हम बात करते हैं इसके इसके बात करते हैं इसके बैदे के बार में इसके फैदे के बार में अल्टासलॉजन को गाठियों की रोब थाम और इलाज के लिए इस्तिवाल किया जाता है जब अस्तरब बहुत अधिक हो जाता है तो कृश्टल कुछ जड़ों और आपकी किड्नी और उसके आस पास बन सक करते हैं इससे अच्छानक और गंभीर दर्ड लालिमा गमाईस और सूजन हो सकता हैं यह दवा क्रिश्प्टल को बनने को रोक कर और आपके रक्त में यूरीकेशिड के अस्तर को कम करके काम करता हैं इससे आप में लक्षड पैदा होने की संभावना कम हो जाती है और यदि यह लक्षड देखतें भी हैं तो यह हलके हो जाते हैं आम तोर पर यह दिर्ग कालिक इलाज है और खुराक के पूरी होने पर यह नियमित रुप से लिया जाना चाहिए बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बरे में इस दवा से होने वाले आधिकान साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सला लेने की जोरत नहीं पड़ती है और नियमित रुप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाथ हो जाते हैं अगर साइड बिगड़ने लगते हैं तो आप अपने नीजी डॉक्टर से सला ले सकते हैं इसके कुछ समाने साइड इफेक्ट है जैसे पीट में दर्द ठकान डैरिया या मिचली याना या उल्टी या बार-बार पिसाब करने की इच्छा अब हम बात करते हैं इसका यह इस्तमाल कैसे करे इस दवा की खुराक और अनपान की ओधी के लिए अपने डॉक्टर से सला ले इस्तमाल करने के पहले लेवल की जाच कर ले इसे मापने वाले कॉप से मापे और फिर पिए इस्तमाल करने के पहले अच्छी तरसी लाए अलकासल औरल सलूसन को खाने के साथ या भुखे भी ले सकते हैं लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एकताय समय से लिया जाएं ज्यादा जनकारी के लिए निचे दिये गए नमबर पर आप कॉल कर सकते हैं और ऐसे ही हिल्टिस के बारे में और भी जाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें थैंक यू